हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Online study with Dk में। दोस्तों, इस वीडियो में हम इंडियन स्पेशल general knowledge का पार्ट थ्री करेंगे। इससे पहले हमने दो पार्ट किए थे, अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखी तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप वहां से देख सकते हो। और कल के वीडियो में फ्रेंड्स जो क्वेश्चन स्किप हुए थे उसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगी, वो हम डिस्कस करेंगे बट लास्ट में डिस्कस करेंगे। और अगर आपको प्रश्न अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। So now friends let's start. So first question is, Sindhu घाटी सभ्यता का बंदरगाह वाला नगर कौन सा था? तो वो था लोथल। किसे सितार और तबले का जनक माना जाता है? तो वो माना जाता है अमीर खुसरो। विश्व का सबसे ऊंचा पठार कौन सा है? तो वो है पामीर या तिब्बत का पठार। योजना आयोग का अध्यक्ष कौन होता है? तो प्रधानमंत्री होता है। वनस्पति घी के निर्माण में कौन सी गैस प्रयुक्त होती है? तो वो होती है हाइड्रोजन। इंग्लिश चैनल पार करने वाला पहला भारतीय कौन था? तो वो था मिहिर सेन। एक अश्व शक्ति कितने वाट के बराबर होती है? तो वो होती है सात सौ छियालीस वाट। पानी की बूंदों के गोल होने का क्या कारण है? तो वो है पृष्ठीय तनाव। मानव निर्मित प्रथम रेशा कौन सा है? तो वो है नायलॉन। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, स्पष्ट प्रतिध्वनि सुनने के लिए श्रोता एवं परावर्तक के बीच की दूरी होनी चाहिए, तो कितनी होनी चाहिए? सत्रह मीटर। किस माध्यम में प्रकाश की चाल सर्वाधिक होती है? तो ये होती है निर्वात में। किस रंग के प्रकाश का प्रकिरण सबसे अधिक होता है? तो वो होता है बैंगनी में, और सबसे कम होता है लाल, लाल रंग में। अगला है, वाहनों की हेडलाइट में किस दर्पण का प्रयोग किया जाता है? तो किया जाता है अवतल। आकाश में तारे टिमटिमाते क्यों दिखते हैं? तो ये दिखते हैं प्रकाश के अपवर्तन के कारण। प्राथमिक रंग किसे कहते हैं? तो जो प्राइमरी कलर होते हैं किसे कहा जाता है? लाल, हरा, नीला। वायुयानों के टायरों में कौन सी गैस भरी जाती है? तो वो है हीलियम। एक क्वेश्चन आपका क्विज का है जिसका आंसर आपको देना है कि जैसे आपको पता है कि वायुयानों के टायरों में हीलियम गैस होती है, ठीक है, लेकिन बताना है आपको कि वायुयानों के ट्यूबों में जो ट्यूब होती है में कौन सी गैस भरी होती है, तो वो आपको बताना है, ठीक है। तो इसका आंसर आपको कमेंट्स में देना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टांका धातु या सोल्डर में किस धातु का मिश्रण होता है? तो वो होता है टीन व सीसा। ग्लूकोमा रोग शरीर के किस अंग से संबंधित है? तो वो है आंख। अगला है, विश्व की पहली महिला अंतरिक्ष यात्री का नाम क्या है? तो वो है Valentina Tereshkova. Origin of species by natural selection पुस्तक के लेखक कौन थे? तो वो थे चार्ल्स डार्विन। अगला क्वेश्चन है, सिनेबार किस धातु का अयस्क है? तो वो है पारा या मरकरी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा यंत्र दूध में पानी की मात्रा मापने के लिए प्रयोग किया जाता है? तो वो है लैक्टोमीटर। हाइड्रोजन बम किस सिद्धांत पर आधारित है? तो ये है नाभिकीय संलयन। एक क्वेश्चन आपका क्विज का है जिसका आंसर आपको बताना है। ये बताना है कि जो पेंसिल बनाने में जो कार्बन प्रयुक्त होता है तो वो कौन सा है। ठीक है, पेंसिल बनाने में प्रयुक्त कार्बन है तो आपको बताना है कि वो कौन सा है। ठीक है, इसका आंसर आपको कमेंट्स में देना है। इसका क्वेश्चन है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पेलाग्रा रोग किस विटामिन की कमी से होता है? तो वो होता है विटामिन बी थ्री की। मछलियों के यकृत तेल में किसकी प्रचुरता होती है? तो होती है विटामिन डी। भूस्थिर उपग्रह की पृथ्वी से ऊंचाई कितनी होती है? तो ये होती है छत्तीस हज़ार किलोमीटर। मनुष्य के शरीर का तापमान कितना होता है? तो सेल्सियस में होता है थर्टी सेवन डिग्री और फ़ारेनहाइट में पूछा जाता है तो वो होता है नाइन्टी एट पॉइंट फोर। लेंस की क्षमता का मात्रक क्या है? तो वो है डायोप्टर। कंप्यूटर की आईसी चिप्स किस पदार्थ की बनी होती है? तो वो होती है सिलिकॉन की। पारसेक किसकी इकाई है? तो वो है खगोलीय दूरी की। जो पारसेक है ये किसकी इकाई है? तो ये है खगोलीय दूरी की। पानी का घनत्व अधिकतम किस तापमान पर होता है? तो ये होता है फोर डिग्री सेल्सियस पर। पराश्रव्य तरंगों की आवृत्ति कितनी होती है? तो ये होती है बीस हजार हर्ट्ज से अधिक। मनुष्य का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो जो मनुष्य है उसका वैज्ञानिक नाम है होमो सेपियंस। ब्रिटिश संसद के लिए चुने जाने वाले पहले भारतीय कौन थे? तो वो थे दादा भाई नौरोजी। भारत के किस राज्य में चावल का सबसे अधिक उत्पादन होता है? तो वो है पश्चिम बंगाल। भारत में ब्रह्मा जी का एकमात्र मंदिर कहाँ है? तो ये है पुष्कर, जो राजस्थान में है। पागल कुत्ते के काटने से कौन सा रोग होता है? तो वो होता है रैबीज या हाइड्रोफोबिया। राज्यसभा का पदेन सभापति कौन होता है? तो ये होता है फ्रेंड्स उपराष्ट्रपति। दो बार नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाले प्रथम व्यक्ति कौन है? तो वो है मैडम मेरी क्यूरी। सार्क या दक्षेस का मुख्यालय कहाँ है? तो ये है काठमांडू, नेपाल में, और इसमें आठ देश सदस्य हैं। प्रथम परमवीर चक्र विजेता कौन थे? तो ये थे मेजर सोमनाथ शर्मा। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली भारतीय महिला अध्यक्ष कौन थी? तो वो थी सरोजिनी नायडू। सन उन्नीस सौ तिरासी के विश्व कप विजेता भारतीय क्रिकेट टीम के कप्तान कौन थे? तो वो थे कपिल देव। राष्ट्रपति राज्यसभा में कितने सदस्य मनोनीत कर सकता है? तो कर सकता है बारह। नोबेल पुरस्कार किस वर्ष शुरू हुए? तो ये हुए थे उन्नीस सौ एक में। बांग्लादेश की मुद्रा कौन सी है? तो वो है टका। रामायण किसने लिखी? तो ये लिखी है महर्षि वाल्मीकि ने। भारत में गन्ने का सर्वाधिक उत्पादन किस राज्य में होता है? तो ये होता है उत्तर प्रदेश।
पायरिया रोग शरीर के किस अंग को प्रभावित करता है? जो पायरिया, पायरिया रोग होता है वो दांत और मसूड़ों को प्रभावित करता है। नासिक किस नदी के किनारे स्थित है? तो वो है गोदावरी। राष्ट्रपति को शपथ कौन दिलाता है? तो सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश राष्ट्रपति को शपथ दिलाता है। जापान की मुद्रा कौन सी है? तो वो है येन। इंडियन मिलिट्री अकादमी कहाँ स्थित है? तो ये है देहरादून में। क्विज का क्वेश्चन आता है तो क्वेश्चन है आपके लिए कि जो प्राकृतिक रबड़ है वो किसका बहुलक होता है? ठीक है, चलो मैं इसके लिए आपको ऑप्शन दे देती हूँ। जो पहला ऑप्शन है वो है नियोप्रीन, दूसरा है आइसोप्रीन, तीसरा है थाइकॉल और चौथा है नायलॉन। ठीक है, तो प्राकृतिक रबर का, जो प्राकृतिक रबड़ है वो किसका बहुलक होता है, तो ये आपको बताना है। ठीक है, तो ये क्वेश्चन आपका क्विज का है। Next question is, Mount Everest पर चढ़ने वाली पहली भारतीय महिला कौन है? तो वो है बछेंद्री पाल। डेविस कप का संबंध किस खेल से है? तो वो है tennis. Next question is, Mount Everest पर दो बार चढ़ने वाली पहली भारतीय महिला कौन है? तो वो है संतोष यादव। ठीक है, संतोष यादव। सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश कब तक अपने पद पर रहता है? तो वो रहता है पैंसठ वर्ष की आयु तक। संसद का उच्च सदन कौन सा है? तो वो है राज्यसभा। पंचतंत्र का लेखक कौन है? तो वो है विष्णु शर्मा। अगला है, सन उन्नीस सौ चौवन में हुआ भारत चीन समझौता किस नाम से जाना जाता है? तो ये जाना जाता है पंचशील समझौता। सन 2010 में फुटबॉल विश्व कप किस देश ने जीता था? तो ये जीता था स्पेन ने। राष्ट्रीय रक्षा अकादमी कहाँ स्थित है? तो ये है पूना के पास खड़गवासला में। ठीक है, खड़गवासला में। डिस्कवरी ऑफ इंडिया पुस्तक किसने लिखी? तो ये लिखी है जवाहरलाल नेहरू ने। एक स्वस्थ मनुष्य का हृदय एक मिनट में कितनी बार धड़कता है? तो ये धड़कता है बहत्तर बार। भारत में पहली बार जनगणना कब हुई? तो ये हुई अठारह सौ बहत्तर में। डबल फॉल्ट शब्द किस खेल में प्रयुक्त होता है? तो ये होता है टेनिस में। भारतीय थल सेना के पहले भारतीय सेनाध्यक्ष कौन थे? तो ये थे जनरल के एम करियप्पा। लाई हरोबा किस राज्य का लोक नृत्य है? तो ये है मणिपुर का लाई हरोबा। भारत के किस राज्य में रबर का सबसे अधिक उत्पादन होता है? तो ये होता है केरल में। कोलकाता किस नदी के किनारे है? तो ये है हुगली नदी। पौधों में जीवन होता है, यह किस भारतीय वैज्ञानिक ने बताया था? तो ये बताया था जगदीश चंद्र बसु ने। महात्मा गांधी द्वारा साबरमती आश्रम कहाँ स्थापित किया गया? तो ये किया गया है अहमदाबाद में। मनुष्य के शरीर में कितने गुणसूत्र होते हैं? तो ये होते हैं तेईस जोड़े या छियालीस। चंद्र ग्रहण कब लगता है? तो पूर्णिमा के दिन लगता है। भारत छोड़ो आंदोलन कब शुरू हुआ? तो ये हुआ आठ अगस्त उन्नीस सौ बयालीस। मनुष्य के शरीर का सामान्य रक्तदाब कितना होता है? तो ये होता है अस्सी से एक सौ बीस मिलीमीटर।
अगला है, उत्तरी गोलार्ध में सबसे छोटा दिन कब होता है? तो 22 दिसंबर को होता है, 22 दिसंबर को। और रामचरितमानस, रामचरितमानस किसने लिखी? तो ये लिखी है तुलसीदास ने। प्रथम एशियाई खेल कब और कहाँ आयोजित किए गए? तो ये किए गए हैं मई 1951 में नई दिल्ली में। वायुमंडलीय दाब किस यंत्र से मापा जाता है? तो बैरोमीटर से मापा जाता है। अगला है, हरियाणा का पहला महिला विश्वविद्यालय कौन सा है और कहाँ है? तो ये है भगत फूल सिंह महिला विश्वविद्यालय जो खानपुर कला जो सोनीपत में है। टेस्ट मैचों की एक पारी में सभी दसों विकेट लेने वाला भारतीय कौन है? तो वो है अनिल कुंबले। सन 2018 में फुटबॉल विश्व कप कहाँ होगा? मीन्स हो चुका है ये रूस में। संसार में सर्वाधिक जनसंख्या वाला देश कौन सा है? तो वो है चीन। राष्ट्रपति लोकसभा में कितने सदस्य मनोनीत कर सकता है? तो है दो। सर्वग्राही रक्त समूह कौन सा है? तो वो है ए बी। असहयोग आंदोलन किस वर्ष शुरू हुआ? तो ये हुआ 1920 में। पेनाल्टी स्ट्रोक किस खेल में प्रयुक्त होता है? तो ये होता है हॉकी में। भारतीय संसद का निम्न सदन कौन सा है? तो वो है लोकसभा और उच्च सदन था राज्यसभा। सिख धर्म की स्थापना किसने की थी? तो ये की थी गुरु नानक देव ने। भारत में जनगणना कितने वर्षों बाद होती है? तो ये होती है दस वर्षों बाद। मेघदूत किसकी रचना है? तो ये है कालिदास की। भारत की स्वतंत्रता के समय ब्रिटेन का प्रधानमंत्री कौन था? तो ये था क्लेमेंट एटली। एक्जिमा रोग शरीर के किस अंग को प्रभावित करता है? तो त्वचा को करता है। स्काउट एंड गाइड्स संस्था की स्थापना किसने की थी? तो ये की थी फ्रेंड्स रॉबर्ट बाडेन पावेल ने। ठीक है। संसार का सबसे बड़ा महासागर कौन सा है? तो प्रशांत महासागर है। पेनल्टी किक, अब ये पेनल्टी किक है तो ये शब्द है, ये किस खेल में प्रयुक्त होता है? तो ये होता है फुटबॉल में। रणजी ट्रॉफी का संबंध किस देश, किस खेल से है? तो वो है क्रिकेट। ज्ञानपीठ पुरस्कार किस खेल से संबंधित है? तो ये है साहित्य। भारत का सर्वोच्च खेल पुरस्कार कौन सा है? तो वो है राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार। अगला है अर्जुन पुरस्कार किस वर्ष शुरू हुए? तो ये हुए हैं 1961 में। भारत की मानक समय रेखा कौन सी है? तो वो है 82.5 डिग्री पूर्वी देशांतर रेखा जो इलाहाबाद से गुजरती है। मैग्सेसे पुरस्कार पाने वाला जो पहला भारतीय था वो कौन था? तो वो था विनोबा भावे। मोनालिसा किसकी विश्वविख्यात पेंटिंग है? तो ये जो पेंटिंग है ये है लियोनार्डो द विंची की, बड़ी फेमस पेंटिंग है ये।
स्वांग किस, जो स्वांग है इसको सांग बोलते हैं, सांग किस राज्य की लोक नृत्य कला है? तो ये है हरियाणा की, बड़ा फेमस लोक नृत्य है ये। भारत में कितने उच्च न्यायालय है? तो है 24। कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं इसका फैसला कौन करता है? तो है लोकसभा अध्यक्ष। अगला है अंतिम मुगल सम्राट कौन सा है, अ, कौन सा था? तो ये था बहादुर शाह जफर। तम्बाकू पर पूरी तरह प्रतिबिंब लगाने वाला विश्व का पहला देश कौन सा है? तो वो है भूटान। गोदान किसकी रचना है? तो ये है मुंशी प्रेमचंद की। नेक्स्ट है स्वाइन फ्लू बीमारी किस विषाणु से फैलती है? तो ये फैलती है एच वन एन वन, ये विषाणु है, वायरस है। राष्ट्रीय मतदाता दिवस कब मनाया जाता है? तो 25 जनवरी को मनाया जाता है। भारत सरकार का संवैधानिक मुखिया कौन होता है? तो राष्ट्रपति होता है। किस संविधान संशोधन द्वारा मौलिक कर्तव्यों को संविधान में जोड़ा गया? तो बयालीसवें संशोधन में जोड़ा गया। नमक कानून को तोड़ने के लिए महात्मा गांधी ने कौन सा आंदोलन शुरू किया था? तो ये क्या था सविनय अवज्ञा आंदोलन। उपराष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति का चुनाव कौन करता है? तो वो संसद के जो सदस्य होते हैं वो उपराष्ट्रपति का चुनाव करते हैं। और विजय स्तंभ कहाँ स्थित है? तो ये है चित्तौड़गढ़ में। विश्व का सबसे लंबा 9448 किलोमीटर रेल मार्ग ट्रांस साइबेरिया रूस किन दो शहरों को जोड़ता है? तो ये जोड़ता है सेंट पीटर्सबर्ग से व्लादिवोस्तोक को। अमरकंटक किस नदी का उद्गम स्थल है? तो ये है नर्मदा नदी का। भारत में जिप्सम का सर्वाधिक उत्पादन किस राज्य में होता है? तो राजस्थान में होता है ये। अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी ने भारत में पहला कारखाना कहाँ लगाया? तो ये लगाया था सूरत, जो गुजरात में है। आईने अकबरी पुस्तक किसने लिखी? तो ये लिखी अबुल फजल ने। बुली शब्द किस खेल में प्रयुक्त होता है? तो ये जो बुली शब्द है ये हॉकी में होता है। उड़न परी किसे कहा जाता है? तो पीटी उषा को। झीलों की नगरी कौन सा शहर कहलाता है? तो झीलों की नगरी कौन सा शहर कहलाता है? वो है उदयपुर। आर्य समाज की स्थापना कब और कहाँ की गई? तो ये की गई मुंबई में 1875 में। सबसे प्राचीन वेद ऋग्वेद है। और शिक्षा दिवस कब मनाया जाता है? तो अठारह, सॉरी, ग्यारह नवंबर को मनाया जाता है। किसके जन्मदिन को शिक्षा दिवस के रूप में मनाते हैं? तो भारत के जो पहले शिक्षा मंत्री मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद के जन्मदिन को। भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? तो ये है ट्राम्बे, मुंबई में। सन 1928 के बारदोली आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? तो ये किया था फ्रेंड्स सरदार वल्लभ भाई पटेल ने। खालसा पंथ की स्थापना किसने की थी? तो ये की थी गुरु गोबिंद सिंह ने। मुगल वंश की स्थापना तो ये की थी बाबर ने। भारत की पहली आईपीएस अधिकारी तो ये थी किरण बेदी। और कथक किस राज्य का शास्त्रीय नृत्य है? तो ये है उत्तर प्रदेश का। टीपू सुल्तान की राजधानी कौन सी थी? तो ये थी श्रीरंगपट्टनम।
चाइनामैन शब्द किस खेल में प्रयुक्त होता है? तो ये होता है क्रिकेट में। सबसे कठोरतम पदार्थ कौन सा है? तो ये है हीरा। डायनामाइट का आविष्कार किसने किया? तो ये किया अल्फ्रेड नोबेल ने। बिस्मिल्लाह खान का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? तो ये है शहनाई। अगला है ऑस्कर पुरस्कार का संबंध किस क्षेत्र से है? तो यह है फिल्म क्षेत्र से। एड्स का पूर्ण विस्तार क्या होगा? तो एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशियंसी सिंड्रोम, इसकी फुल फॉर्म है ये एड्स की। जलियांवाला बाग में गोलीबारी का आदेश किस जनरल ने दिया था? तो ये दिया था माइकल ओ डायर ने। पटना का प्राचीन नाम क्या था? तो पाटलिपुत्र था, जो मगध की राजधानी थी। दिल्ली में लाल किला किसने बनवाया? तो ये बनवाया है मुगल बादशाह शाहजहां ने। नेताजी सुभाष राष्ट्रीय खेल संस्थान कहाँ स्थित है? तो ये है पटियाला में। आगा खां कप किस खेल से संबंधित है? तो वो है हॉकी। बांदीपुर अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? तो वो है कर्नाटक। भाप इंजन का आविष्कार किसने किया था? तो जेम्स वॉट ने किया था। और रेडियो का आविष्कार किसने किया? तो ये इटली निवासी मार्कोनी ने। किस भारतीय राज्य की राजभाषा अंग्रेजी है? तो है नागालैंड। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष कौन था? तो वो था बदरुद्दीन तैयबजी। भारत के प्रथम गृह मंत्री कौन थे? तो वो थे सरदार वल्लभ भाई पटेल। और संसार की प्रथम महिला प्रधानमंत्री कौन है? तो वो है श्रीमाओ भंडार नायके। हड़प्पा की सभ्यता किस युग से संबंधित है? तो वो है कांस्य युग से। दीन ए इलाही धर्म किस मुगल शासक ने चलाया था? तो ये चलाया था अकबर ने। उगते और डूबते समय सूर्य लाल प्रतीत क्यों होता है? क्योंकि लाल रंग का प्रकिरण सबसे कम होता है। इंद्रधनुष में कितने रंग होते हैं? तो सात होते हैं। भूस्थिर उपग्रह की पृथ्वी से ऊंचाई कितनी होती है? तो छत्तीस हजार किलोमीटर। चेचक के टीके की खोज किसने की थी? किसने की थी? तो की थी एडवर्ड जेनर ने। और रेबीज के टीके की खोज लुई पाश्चर ने। दूध से दही किस जीवाणु के कारण बनता है? तो लैक्टोबैसिलस। पराश्रव्य तरंगों की आवृत्ति कितनी होती है? तो ये होती है बीस हजार हर्ट्ज से अधिक। परमाणु बम किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो नाभिकीय विखंडन। विद्युत धारा की इकाई कौन सी है? तो है एम्पियर। हृदय की धड़कन को नियंत्रित करने के लिए कौन सा खनिज आवश्यक है? तो है पोटेशियम। पेनिसिलिन की खोज किसने की? तो ये की है अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने। मलेरिया की दवा कुनीन किस पौधे से प्राप्त होती है? तो वो है सिनकोना। संसार का सबसे बड़ा फूल कौन सा है? तो ये है रफ रेफलेशिया। सबसे बड़ा जीवित पक्षी कौन सा है? शतुरमुर्ग। और संसार में सबसे छोटा पक्षी कौन सा है? तो वह है हमिंग बर्ड। मनुष्य ने सबसे पहले किस जंतु को पालतू बनाया? तो है कुत्ता। अंतरिक्ष यात्री को बाहर आकाश कैसा दिखाई देता है? तो वो है काला।
एटीएम का पूर्ण विस्तार क्या होगा? एटीएम की full form automated teller machine, ये याद रखना। संसद का संयुक्त अधिवेशन कौन बुलाता है? तो राष्ट्रपति बुलाता है। एलबीडब्ल्यू शब्द किस खेल से है? तो वो है क्रिकेट से। वायुमंडल की कौन सी परत हमें सूर्य से आने वाली अल्ट्रावायलेट किरणों से बचाती है? तो वो है ओजोन परत। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह कहाँ है? तो ये जो दरगाह है ये है अजमेर में। सम्राट अशोक ने किस युद्ध के बाद बौद्ध धर्म ग्रहण कर लिया था? तो ये क्या था? कलिंग युद्ध। भारत का केंद्रीय बैंक कौन सा है? तो वो है भारतीय रिजर्व बैंक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सालारगंज म्यूजियम कहाँ है? तो ये है हैदराबाद में। भारत में सबसे लंबे समय तक मुख्यमंत्री कौन रहा? तो ये है ज्योति बसु, जो पश्चिम बंगाल से है। संसार की ये जो ज्योति बसु है, भारत में सबसे लंबे समय तक मुख्यमंत्री रही है पश्चिम बंगाल की ज्योति बसु। संसार की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो वो है नील नदी। किस तापमान पर सेल्सियस और फ़ारेनहाइट तापमान बराबर होता है? तो किसमें इक्वल होता है? तो ये होता है 40 डिग्री, माइनस फोर्टी डिग्री। कांसा किसकी मिश्र धातु है? तो ये है तांबा और टीन की। दलीप ट्रॉफी का संबंध किस खेल से है? तो ये है क्रिकेट। एलपीजी का पूर्ण विस्तार रूप क्या होगा? तो लिक्विड पेट्रोलियम गैस इसकी फुल फॉर्म है। गीता रहस्य पुस्तक किसने लिखी? तो ये लिखी है बाल गंगाधर तिलक। राजस्थान के कितने सदस्यों का चुनाव हर दो वर्ष बाद होता है? तो ये, ये तो ये है एक तिहाई। अमेरिकी राष्ट्रपति का कार्यकाल कितने वर्ष होता है? तो ये होता है चार वर्ष। अयोध्या किस नदी के किनारे है? तो ये है सरयू नदी के किनारे। जयपुर की स्थापना किसने की थी? तो ये की थी आमेर के राजा सवाई जयसिंह ने। अगला है, भारतीय संविधान में पहला संशोधन कब किया गया? तो ये किया गया उन्नीस सौ इक्यावन में। डूरंड कप किस खेल से संबंधित है? तो ये जो डूरंड कप है ये किस खेल से संबंधित है? तो ये है फुटबॉल से। सन 1907 में शुरू किया गया साहित्य का नोबेल पुरस्कार किसने, किसे दिया गया? तो ये दिया गया रुडयार्ड किपलिंग को। जो 1907 में साहित्य का नोबेल पुरस्कार था किसे दिया गया? रुडयार्ड किपलिंग को। किसके शासनकाल में मोरक्को का यात्री इब्न बतूता भारत आया? तो मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में आया था ये। भारत के पहले कानून मंत्री कौन थे? तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। अभिज्ञान शाकुंतलम के लेखक कौन थे? तो ये थे कालिदास। श्रमिक दिवस कब मनाया जाता है? तो श्रमिक दिवस है वो है एक मई को। और ओडिशी किस राज्य का शास्त्रीय नृत्य है? तो ये है ओडिशा। तो फ्रेंड्स, जो कल क्वेश्चन स्किप हो गए थे हम वो डिस्कस कर लेते हैं। यहाँ से स्किप हो गए थे कि गाड़ियों में पीछे का दृश्य देखने के लिए किस दर्पण का प्रयोग किया जाता है? तो उत्तल दर्पण का किया जाता है। सामान्य परिस्थितियों में हवा में ध्वनि की गति कितनी होती है? तो ये होती है तीन सौ बी, तीन सौ बत्तीस मीटर पर सेकंड। अगला है, वह एकमात्र ग्रह कौन सा है जो अपनी धुरी पर पूर्व से पश्चिम दिशा में घूमता है? तो वो है शुक्र। सूर्य में सर्वाधिक गैस कौन सी है? तो वो है हाइड्रोजन। पृथ्वी से दिखाई देने वाला सबसे चमकीला ग्रह कौन सा है? तो वो है शुक्र। सौरमंडल की आयु कितनी होती है? तो कितनी है? 4.6 अरब वर्ष। कौन सा पुच्छल तारा छिहत्तर वर्ष बाद दिखाई देता है? तो वो है हेली पुच्छल तारा। पृथ्वी और सूर्य के बीच दूरी कितनी है? तो वो है 15 करोड़ किलोमीटर। सूर्य का प्रकाश पृथ्वी तक पहुंचने में कितना समय लगता है? तो 500 सेकंड। भारत ने पहला परमाणु परीक्षण कब और कहाँ किया था? तो ये किया था 24 मई 1974 को पोखरण, जो राजस्थान में है। कंप्यूटर के जिस भाग को हम स्पर्श कर सकते हैं वह क्या कहलाता है? तो हार्डवेयर कहलाता है। कैंसर के उपचार में प्रयुक्त उत्कृष्ट गैस कौन सी है? तो वो है रेडान। मोनेजाइट बालू में कौन सा खनिज पाया जाता है? तो थोरियम पाया जाता है। शरीर में सबसे बड़ी अंतस्रावी ग्रंथि कौन सी है? तो वो है थायराइड। संसार का विशालतम स्तनधारी कौन सा है? तो है व्हेल मछली। ब्लड ग्रुप की खोज किसने की थी? तो लैंडस्टीनर ने की थी। एल्यूमिनियम का प्रमुख अयस्क कौन सा है? तो वो है बॉक्साइट। पहला कृत्रिम उपग्रह कौन सा था? तो ये था फ्रेंड्स स्पुतनिक वन। किस उपकरण द्वारा यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित किया जाता है? तो ये है डायनेमो। कंप्यूटर की अस्थायी स्मृति क्या कहलाती है? तो वह है RAM, random access memory. Richter पैमाने द्वारा क्या मापा जाता है? तो भूकंप की तीव्रता को मापा जाता है। भूपटल पर सबसे अधिक कौन सी धातु पाई जाती है? तो वो है एल्यूमिनियम। किस ग्रह को सांध्य तारा कहते हैं? तो वो है शुक्र। वायुमंडल की सबसे निचली सतह को क्या कहते हैं? क्षोभ मंडल। पृथ्वी की एक डिग्री देशांतर घूमने में कितना समय लगता है? तो है चार मिनट। प्लास्टर ऑफ पेरिस किससे बनता है? पीओपी, जिप्सम से बनता है ये। और मछलियाँ किसकी सहायता से सांस लेती है? तो ये है गलफड़ों की सहायता से। हरे पौधे द्वारा भोजन बनाने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? तो प्रकाश संश्लेषण, फोटोसिंथेसिस। दूध से क्रीम किस प्रक्रिया से बनाई जाती है? तो ये है अपकेंद्रीय बल। तो फ्रेंड्स यही थे आज के हमारे questions. I hope you like this video. If you like this video so please do like, share and subscribe. Till then bye bye, रब रखा, जय भोलेनाथ।